इस वीडियो में हम कूलम्स लॉ के ऊपर प्रॉब्लम्स करेंगे। पहला क्वेश्चन कहता है कि इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस इन हाइड्रोजन एटम के बीच में फोर्स बताइए। हम सब जानते हैं सेंटर में न्यूक्लियस होगा तो उसमें एक प्रोटॉन होगा, यहाँ एक इलेक्ट्रॉन होगा, एक प्लस है एक माइनस है तो अट्रैक्टिव फोर्स होगा। अगर आप ऑप्शंस चेक करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे ए भी करेक्ट है बी भी करेक्ट है, ऐसा नहीं है। आपको याद होगा कि मैंने कहा था रिपल्शन हो रहा है तो प्लस लीजिए, अट्रैक्शन हो रहा है तो माइनस लीजिए। तो ये दोनों ऑप्शन तो हमारे इसलिए स्ट्राइक आउट हो गए क्योंकि यहाँ प्लस दिखा रहा है, जबकि अट्रैक्शन दिखाने के लिए माइनस साइन दिखाना पड़ेगा। सी ऑप्शन में नोटिस कीजिए कि यहाँ पे आर है तो नीचे आर स्क्वायर है, जबकि रूल क्या था, अगर ऊपर वेक्टर है तो नीचे आर क्यूब होना चाहिए। Our correct option is D. D is the correct option क्योंकि ये नेगेटिव साइन अट्रैक्शन शो कर रहा है, ऊपर ई स्क्वायर है, यहाँ आर कैप है और ये आर क्यूब है। ऑब्वियस है E is the electronic charge, R is the gap between them, ये आर हो गया। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, कहता है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन डिस्टेंस आर पे रखे हुए हैं, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? तो ठीक है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन, हम सब जानते हैं दोनों का चार्ज इक्वल होता है पर साइन ऑपोजिट होता है तो दे विल अट्रैक्ट। लेकिन कूलम्स लॉ न्यूटन के थर्ड लॉ को मानता है, तो जो फोर्स ये है वही फोर्स ये होगा। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला फोर्स अपॉन मास था, दोनों का मास अलग अलग है तो एक्सेलरेशन दोनों की डिफरेंट आएगी। तो इस बात को आप समझ लीजिए अच्छी तरह से कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ से अगर हम देखेंगे तो F P equals to F E, अब फोर्स तो इक्वल है लेकिन मास अलग अलग है इसलिए एक्सेलरेशन क्या है, डिफरेंट। ए में कहता है दोनों इक्वल है, ये तो नहीं होगा। बी कहता है फोर्स इक्वल है लेकिन एक्सेलरेशन अलग अलग है, so correct option is B. Now pause, यहां बच्चे गलती करते हैं। अभी जो मैंने आपको बताया ये मैंने एक स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से बताया कि बच्चे जनरली ऐसा सोचते हैं, generally. Now this is wrong. ये मत भूलिए फोर्स वेक्टर है और दो वेक्टर के सेम होने के लिए मैग्नीट्यूड के साथ साथ क्या सेम होना जरूरी है, डायरेक्शन। यहां मैग्नीट्यूड तो सेम है दोनों का पर डायरेक्शन तो अलग है। आप एफ ई को एफ पी लिख ही नहीं सकते, बिल्कुल नहीं। F E equals to F P लिख सकते हैं क्योंकि ये सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रहा है, पर वेक्टर के सेम होने के लिए मैग्नीट्यूड भी सेम होना चाहिए और डायरेक्शन भी सेम होना चाहिए। यहाँ दोनों अलग अलग हैं, so correct option is D. ना फोर्स सेम लिखेंगे आप ना एक्सेलरेशन, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, पॉइंट चार्ज क्यू है और kept at a distance a from a charge q uniformly distributed over a line of length L. Find force between them. ध्यान से देखिए, यहाँ चार्ज L लेंथ की एक लाइन के ऊपर है, ये L लेंथ की लाइन है, इसके ऊपर चार्ज है, ये छोटा चार्ज Q यहाँ पे, गैप इसका A है। आपको फोर्स चाहिए, क्या कीजिए, एक्चुअली कूलम्स लॉ सिर्फ पॉइंट चार्जेस के लिए वैलिड है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से x के डिस्टेंस पे dx का एक छोटा सा हिस्सा ले लेंगे, यहाँ से x के डिस्टेंस पे dx का एक छोटा सा हिस्सा ले लेंगे, इसका चार्ज dq मान लेंगे। तो df फोर्स हमारा आ गया k q dq by x square r cap. Unitary method लगाइए, लेंथ L है तो चार्ज q है, 1 है तो q बाई L है, dx है तो q dx by L है। इसका मतलब हमने dx से करस्पॉन्डिंग चार्ज निकाल लिया। करस्पॉन्डिंग चार्ज हमारा q dx by L है, df आया k q q dx by L x square. Total force के लिए ऑफ कोर्स इंटीग्रेट करना पड़ेगा। 1 by x square d x का आप इंटीग्रेशन करेंगे, आप 1 by x square d x का इंटीग्रेशन करेंगे। तो अगर आप 1 by x square d x का इंटीग्रेशन करते हैं, लिमिट भी लेना ज़रूरी है। नोटिस कीजिए, पहला एंड ए की दूरी पे है और दूसरा एंड ए प्लस एल की दूरी पे। आप ये देखो ना, दोनों चार्जेस के बीच का लोएस्ट गैप, स्मॉलेस्ट गैप क्या हो सकता है? स्मॉलेस्ट गैप ए हो सकता है, तो आपकी लोअर लिमिट ए आ गई। लार्जेस्ट गैप क्या हो सकता है? ए प्लस एल, तो upper limit A plus L आ गई। तो इनिशियल गैप ए है, final gap A plus L है। X to the power n d x का इंटीग्रेशन था x to the power n plus one by n plus one, limits रखनी पड़ेगी। 1 by x square d x को आप सबसे पहले x to the power minus two लिख लीजिए, x to the power minus two plus one by minus two plus one, of course ये माइनस वन बाई एक्स आ रहा है। तो हम यहाँ पे इसकी वैल्यू रखेंगे k q q by L minus one by x, a से ए प्लस एल, सब्सिट्यूट करते हैं values. K Q Q by L आपको तो पता ही है, इंटीग्रेशन में हम क्या करते हैं, अब ये अपर लिमिट लेके पहले यहाँ रखेंगे फिर लोअर लिमिट, तो minus one by A plus L minus of minus one by A, ठीक है, minus of minus one by A, यहाँ माइनस साइन है, ये this is minus sign.
तो ये फॉर्मूला आपका कन्वर्ट होके हो गया K Q Q by L one by A minus one by A plus L. LCM ले लीजिए। The final answer is K Q Q A into A plus L. अब यहाँ हमने डायरेक्ट क्यों नहीं लगाया कूलम्स लॉ? क्योंकि कूलम्स लॉ पॉइंट चार्जेस के लिए लगता है, कूलम्स लॉ पॉइंट चार्जेस के लिए लगता है, और ये जो सेकंड चार्ज है ये लाइन चार्ज है। अच्छा, कुछ बच्चे सोचते हैं कि सेंटर ऑफ मास ले लेते हैं, सारा का सारा चार्ज या सेंटर पे लेके डायरेक्ट बना देते हैं। ऐसा कभी मत कीजिए, वो गलत हो जाएगा। सेंटर ऑफ मास आप यहाँ नहीं लगा सकते डायरेक्टली ऐसे। तो इसमें यही करना पड़ेगा, you will have to integrate. आपको छोटा सेक्शन लेना पड़ेगा, उसका चार्ज लेके पूरे के लिए इंटीग्रेट करना पड़ेगा। ठीक है, ये बात आ गई समझ आपको। Next question is, a charge Q is kept at the center of a ring of radius r carrying a charge Q uniformly over it. Find the tension in the ring. ये इरोडोव का क्वेश्चन है, it's a very good question. D theta का एक छोटा सा हिस्सा ले लेते हैं, ये आर है। हम अच्छी तरह से जानते हैं कि tension force acts away from the body. Tension force यहाँ पे दोनों जगह, ये छोटा सेक्शन मैंने लिया है डीएल का, और ये दोनों तरफ टेंशन टी और टी लग रहा है। हम इस सेक्शन को अलग से ड्रॉ करेंगे। अगर आप इस सेक्शन को अलग से ड्रॉ करते हैं, सी एवरीवन, टी इधर टी इधर, याद रखिएगा thread, rope, chain, wire, cord कोई भी अगर टाइट है तो उसमें टेंशन तो लगेगा ही लगेगा। चार्ज क्यू यहाँ था, ये डी थीटा हमारा एंगल था। आप इन दोनों टेंशन फोर्सेस को पीछे खींचिए। जब दोनों टेंशन फोर्सेस को आपने पीछे खींचा, ये यहाँ सेंटर पे मिले, इसका ये एंगल आ गया डी थीटा बाई टू, ये दूसरा एंगल भी डी थीटा बाई टू आ गया, ये भी डी थीटा बाई टू है, ये भी डी थीटा बाई टू है। तो हमने क्या किया, टी और टी को जैसे पीछे एक्सटेंड किया, ये d theta by two, d theta by two आ गया, ये बिल्कुल बीचों बीच आएगा। ये 90 का एंगल है, ये 90 minus d theta by two है, ऑटोमेटिकली ये एंगल आपका डी थीटा बाई टू आ गया, correct. See d theta by two, 90, 90 minus d theta by two, d theta by two. T को तोड़ते हैं, T cos d theta by two, T cos d theta by two, और जब आप सेंटर की तरफ तोड़ेंगे तो T sine d theta by two इधर से, और इधर से भी T sine d theta by two. अच्छा बताइए, सेंटर पे चार्ज क्यू है, यहां डी क्यू माना था हमने, repulsion K Q D Q by R square. अगर अब आप इस सिर्फ छोटे सेक्शन को इक्विलिब्रियम में रखते हैं तो सेंटर वाला चार्ज का जो फोर्स है, जो सेंटर की तरफ जो दो फोर्सेस लग रहे हैं और जो बाहर फोर्स लग रहा है, ये दोनों आपस में बैलेंस करेंगे। इस बात को समझिए कि अगर आप इसको देख रहे हैं, नोटिस करिए इस चार्ज ने और यहाँ जो हमने डी क्यू चार्ज माना है ये आपस में रिपेल करेंगे। पॉइंट चार्ज माना ना हमने, एक बहुत छोटा सा सेक्शन लिया है तो ये पॉइंट चार्ज मान सकते हैं आप। ये कूलम्स लॉ हमने लगा दिया। Tension away from the body लग रही थी, उसको हमने तोड़ा तो सेंटर की तरफ दो कंपोनेंट्स आ गए। बॉडी को बैलेंस रखना है, अगर इसको बैलेंस रखना है तो कॉमन सेंस कहता है two T sine d theta by two is K Q D Q by R square. Now for small theta, sin theta is approximately equal to theta. Obviously d theta by 2 बहुत छोटा है। Sin d theta by 2 को आप सिर्फ d theta by 2 लिख सकते हैं। टेंशन का फॉर्मूला आपका 2t d theta by 2 is k q d q by r square. अच्छा, ये 2 से 2 कट गया, अभी dq हमने निकाला नहीं है। अच्छा, ये d theta है, ये dq है, कहीं कैंसिल मत कर दीजिएगा आप इसको। अब dq निकालता हूं मैं यूनिटरी मेथड से। एंगल जब 2 पाई है तो चार्ज q है, 1 के लिए q by two pi, d theta के लिए q d theta by two pi. ध्यान से देखिए ना, 360, जब एंगल 360 है, 2 पाई है तो चार्ज q है। 1 के लिए q by two पाई हो गया, d theta के लिए q d theta by two pi हो गया। तो ठीक है, t d theta, t d theta अगर हम यहाँ पे देख रहे हैं तो see T d theta K Q Q d theta by two pi r square. D theta d theta cancel, tension in the ring is K Q Q by 2 pi r square. It is an important question. एक बार फिर से समझते हैं। चार्ज Q सेंटर पे रखा हुआ था, कैपिटल Q रिंग पे डिस्ट्रीब्यूटेड था, टेंशन इन द रिंग बताना था, टेंशन इन द रिंग।
हमने डी थीटा का एक स्मॉल हिस्सा लिया, उसको मैंने रीड्रॉ किया। Tension force always acts away from the body. एक टेंशन इधर दिखा दिया, एक टेंशन इधर दिखा दिया, दोनों अवे लग रहे थे, तो tension force acts away from the body we showed. अब टेंशन को ब्रेक किया, ये डी थीटा बाई टू था, ये 90 था, ये 90 minus d theta by two, ये डी थीटा बाई टू आ गया। कॉस वाला कंपोनेंट, कॉस वाला, साइन वाला, कॉस वाले कैंसिल हो रहे हैं, साइन वाले एडअप। छोटा पार्ट लिया था इसलिए दोनों पॉइंट चार्ज हैं। कूलम्स लॉ, ये देखिए बैलेंस है, इक्वल रख दिया, ये दोनों बैलेंस्ड हैं, इक्वल रखा। छोटे थीटा के लिए sine theta approximately theta, sine d theta by two is approximately d theta by two, तो यहाँ पे इसको पुट करा, टू से टू कैंसिल, ये बचा। डी क्यू अभी पता नहीं था, यूनिटरी मेथड लगा दिया। एंगल 360 है, 2 पाई, चार्ज क्यू है 1 के लिए क्यू बाई टू पाई, तो डी थीटा के लिए Q d theta by two pi, तो T d theta is K into this divided by this, d theta से डी थीटा कट गया, हमारा फाइनल आंसर ये है। So this is the tension developed in the ring due to the positive charge kept at the center.